नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे किस प्रकार हम DGP कार्यालय, पुलिस महानिदेशक के कार्यालय से किसी भी तरह की सूचना प्राप्त करने के लिए RTI कैसे लगाएंगे, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए अवश्य देखेंगे, जिससे आप हर पॉइंट पर अच्छी तरह समझ सकें कि किसी भी पुलिस विभाग के कार्यालय से आप RTI लगाकर किस तरह सूचना मांग सकते हैं। चलिए, जो इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें, जिससे हर तरह के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे तथा एक लाइक अवश्य करेंगे तथा इसे इतना शेयर करेंगे जिससे हर भारतीय को इसकी जानकारी अधिक से अधिक हो सके। चलिए, यह प्रपत्र को है, आप सादे कागज़ पर भी प्रपत्र को इस प्रकार लिख सकते हैं, हाथ से या टाइप करा सकते हैं। जिनके पास फॉर्म हो तो वो अपना फॉर्म भरेंगे, इसी प्रकार लिखेंगे। सेवा में लोक सूचना पदाधिकारी, पुलिस महानिदेशक का कार्यालय, DGP कार्यालय, अपने अपने राज्य का नाम लिखेंगे, पिन कोड अवश्य लिख देंगे। आवेदक अपना नाम लिखेंगे, एक में पूरा पता लिखेंगे। मैंने एक ऑनलाइन थाना एसएचओ के खिलाफ एक शिकायत किया था बिहार पुलिस डॉट इन पर, इसी से संबंधित सूचना की मांग की गई है। बिहार पुलिस डॉट इन पर प्रवीण कुमार शर्मा द्वारा टोकन नंबर इतना, कंप्लेन नंबर इतना से दिनांक 27/3/2021 को ऑनलाइन कंप्लेन किया गया था। मैं जानकारी चाहता हूँ, पहला, इस पर की गई कार्रवाई की दैनिक प्रगति रिपोर्ट दी जाए। यह आवेदन कब और किस अधिकारी के पास पहुंचा, यह उसके पास कब तक रहा और उसने इस दौरान इस संबंध में क्या कदम उठाए। दूसरा, उन अधिकारी के नाम और पदनाम बताएं जिन्हें इस पर कार्रवाई करनी चाहिए थी पर ससमय उन्हें उन्होंने नहीं की। तीसरा, अपना काम ससमय ठीक से न करने और जनता को प्रताड़ित कर झूठे केस में फंसा कर परेशान करने के आरोप में अधिकारी के खिलाफ क्या कदम उठाए जाएंगे। ऑनलाइन की गई शिकायत की छाया प्रति संलग्न है। यह बिहार पुलिस डॉट इन पर टोकन नंबर से ऑनलाइन कंप्लेन किया गया था एसएचओ के खिलाफ, जिसके संबंध में ही RTI लगाकर डीआईजी, ए, सॉरी, DGP कार्यालय पटना से यह बिहार से संबंधित है, की मांग की गई थी। आप लोग देख लें, इसमें दस रुपये का शुल्क अवश्य पोस्टल ऑर्डर के रूप में या डीडी बना के लगा सकते हैं या आप नॉन जुडिशियली स्टाम्प लगा सकते हैं। जिसके पास राशन कार्ड हो, जो गरीबी रेखा से नीचे के परिवार के हैं, वो अपना राशन कार्ड अवश्य लगाकर निःशुल्क सूचना प्राप्त कर सकते हैं। नोट में हर एक आवेदन में अवश्य लिख दें, यदि यह आपके कार्यालय या विभाग से संबंधित नहीं है तो धारा छः तीन के तहत संबंधित कार्यालय विभाग को स्थानांतरित कर मुझे भी सूचित करें। अपना हस्ताक्षर पूरा पता लिखेंगे। इस प्रकार हम लोग DGP कार्यालय से भी सूचना मांग सकते हैं और यह सूचना DGP कार्यालय को देनी ही होगी। इसलिए किसी भी तरह की सूचना प्राप्त करने के लिए पुलिस विभाग के DGP कार्यालय, पुलिस महानिदेशक कार्यालय से भी सूचना की मांग कर अपने शिकायत से संबंधित जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। जय हिंद।